गुल्मॉर्णिंग एवरीबाडी मैसल खोमल सहानी सीनियर लेक्षर सीडी टेम गर्मिन्ट फिर्मिन्स पॉलर टेक्निक कॉलेज अच में आजकर मेरा टॉपिक है एनाटमी ऑफ जेंस कोट और जाकेट एनाटमी का मतलब है कि कोट के कितने पार्ट सोते हैं और उसको वो एक बनाते हैं यह एक तरीकी उसकी विशेशताईं भी कह सकते हैं हम तो आज हम सबसे पहले कोट के या जाकेट के फ्रंट व्यू को या फ्रंट पार्ट को देखते हैं अब आपने यह आपे दिखा है कि इसकी कौन-कौन से हिस्से हैं जैसे कॉलर स्टैंड है इसमें जो कॉलर यूज होता है वो रोल्ड कॉलर का ही एक पार्ट है रोल्ड कॉलर और यह शॉल कॉलर का वेरियेशन है इसका फ्रंट नेक लाइन जो है वो वी होता है और बैक बाला रेजड होता है यहां पे आजाता है हमारा कॉलर स्टैंड और कॉलर जो है वो रोल होके पीछे की और च चोटा सा डाश देख रहे हैं यह कॉलर पिन है और यह लेफ्ट हैं साइड पर होता है इसका प्रयोग होता है कोई भी फ्लार लगाने के लिए यूज़ किया जाता है यह हमारा कहलाता है कॉलर का लैपल या रेवर कहते हैं से इसकी चड़ाई और जो इसकी विट्थ है और जो इसकी जो लेंथ है वो डिपेंड करती है और कहीं बार हम इसको इंडिविजुल अप्रिकेशन में भी यूज़ करते हैं कि कौन से व्यक्ति को किस प्रकार का कॉलर लेनी चाहिए और कितना लंबा लेना चाहिए यह हमारी कट पॉकिट जैसे हम चेस्ट कट पॉकिट भी बोलते हैं और यह चेस्ट लाइन पे होती है और यह थोड़ी सी तिल्टेड होती है फ्रंट की तरफ तो जो यह होती है बिल्कु स्ट्रेट नहोंगे यह बिल्कुल इसका जो mouth होता है बहुत ही छोटा होता है और इस तिल्टिड इसलिए होती है कि जिससे हम अपना right hand easily हमारा इस pocket में slip हो सके यह हमारे front part है जो की दो हिस्सों में होते हैं right front part and left front part यह left है and this is right front part फिर हमारा आता है coat sleeve, coat sleeve जो है वो two-piece होती है और ये बिल्कुल arm के shape की ही होती है ठीक है और इसमें ये coat sleeve है ये set and sleeve का ही variation है ये two-piece कहलाती है कभी-कभी ये one-piece में भी available होती है या काटी जा सकती है जिसमें इसकी जो seam होती है वो back side में आती है और इसमें seams जो होती है ये दोनों side में आती है यानि एक यहां और एक पीछे की हो तो इसमें दो parts होती है upper sleeve part and lower या under sleeve part ठीक है और sleeve बिल्कुल fitted होती है यहां पर आप यह देख सकते है और इसमें जो cap height होती है वो classic style में आती है फिर ये इसका जो sleeve bottom होता है ये देख सकते हैं य ये up to the wrist level होता है wrist bone तकाता है इसकी जो लंबाई होती है sleeve की वो wrist bone तकाता है फिर ये इसके जो front part है ये हमेशा rounded hem lines होती है इसकी कभी-कभी इनको pointed भी रख सकते हैं बड बेसिकली it is a rounded bottoms फिर हम आते हैं कि कंधों पर fitting देने के लिए अच्छी प्रकार्सी की इसकी जो shoulder seams से बिल्कुल fit पैठे हम padded shoulder का प्रयोग करते हैं और इसके अंदर की तरफ पैड़िंग लगी ही होती है ये पैड़िट shoulders होते हैं पैड़िट shoulders की जो height होती है वह increase की जाती है according to the body अगर जादा slope होता है तो अधिक thick यूज़ किया जाता है और अगर कम होता है और straight होता है तो उसकी जो कम slope होगा अगर shoulder में तो हम उसकी जो thickness है वह कम कर देंगे ठीक है और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम बहुत ही पतली layer भी लगाते हैं जबकि यहां पर पैडिंग देने के लिए होती है शोल्डर के यान की कंदे के इस और और back side वाले portion फिर हमारा आता है यह जो फ्लाक फ्रंट का प्लाकट है यह फेस्ट प्लाकट होता है क्योंकि यह फेसिंग आप देख सकते हैं यह में फैबरिक की है और यह टर्न करके को फेस्ट देती है फेस्ट दिखाती है उसका फिर हम देख सकते हैं यहां पर वेस्ट की शेप देख सकते हैं फिर इसमें horizontal buttonholes होते हैं दो patch pockets होती है और फिर हमारा होता है और कई बार यह patch pocket के लावा इसमें flaps inner flaps वाला भी होती है और यहां फिर हम इसको कह सकते हैं इसमें piped pockets का भी प्रयोग किया जाता है यह see through coat buttons का प्रयोग किया जाता है यहां पर जहने हम reinforce buttons भी कहते हैं क्योंकि यह coat buttons एक different style के होती हैं वह मैं आपको उसके बार में भी बताऊंगे फिर हमारा आता है back view या back part में हम देख सकते हैं कि यह raised collar stand है back part है जो कि दो हिस्सों में कटा हुआ है जैसे front part दो हिस्सों में होता है जैसे ही back part दो हिस्सों में होता है back part front part के comparatively छोटा होता है और बिल्कुल fitted होता है ठीक है क्योंकि आगे वाला हिस्सा इसलिए बढ़ा होता है क्योंकि उसमें chest part आता है तो chest part is more protruding as compared to the back तो backbone में कोई भी protruded कुछ part नहीं होता है इसलिए वो बिल्कुल भी smooth और fitted होता है तीक है और यह है हमारी coat sleeve का यह हम देख सकते हैं इसमें coat sleeve की under जो part है हमारा under sleeve जिसे हम कहते हैं वो यहाँ पर दिखाई देगी यह seam एक आगे होती है और एक यहाँ पर पीछे होती है और जब हम जब sleeve को ऐसे रेखते हैं तो यह seams दोनों यहाँ से हमें नहीं दिखाई देती यहाँ पर हमें सर्फ एक fold line की तरह दिखाई देती है फिर यहाँ पर यह जो center line होती है यह बहुत shaped होती है और हमारी जो backbone होती है उसी के अनुसार इसका shape होता है इसको काटा भी उसी प्रकार से जाता है कि यह हमारी backbone पे पूरा fit पैठे फिर हम देख सकते हैं यह हमारा sleeve bottom है back में हमारा यह एक opening होती है यह stitch हो जाती है उसके बाद हमारी hips वाले part से जो उपर hip के थोड़ा सा उपर वाले हिस्से से हमारी एक vent होती है एक opening होती है जो हमें बैटने में असानी होती है यह हमारी movement में हमको comfort देता है hem lines back part में बिल्कुल straight hem lines होती है और आप यह देख सकते हैं यहां पर हमारे sleeve में buttons भी होते हैं जो कि seam line के पास लगे होते हैं मतलब यह upper sleeve part पर लगे होते हैं इनकी संख्या हो सकती हैं दो तीन हो सकती है depending और यह just for the उसको beautify करने के लिए यानि as a decorative purpose see through buttons लगाया जाते हैं जो कि front button से match करते हैं फिर हम आते हैं side view में side view में आप देख सकते हैं करकि हमें side view में भी कहीं बार कहीं चीज़े हमें notice करते हैं हम लोग देखिए जैसे कि यह जो shoulder होता है वह यहां पर एकदम से देखिए आप यहां पर उभरा हुआ हिस्सा है और shoulder जो है वह बहुत ही सही प्रकार से fit होता है कि कॉलर फिटिंग भी हम देख सकते हैं नेक पर यह बिल्कुल नेक के साथ जुड़ा हुआ होता है और लेपल जो होते हैं वह बिल्कुल आगे की ओर फ्लैट होने चाहिए चेस्ट लाइं पर फिर यह जो सेंटर सीम लाइन है यह हमारी बैकबोन की शेप के अनुसार fitted होती है और यह जो स्लीव की शेप होती है हमारे आम्स की शेप के अनुसार ही प्रतीत होती है अगर आप इसको side view में अगर hanger पे टांग के देख सकते हैं लगा के भी देख सकते हैं फ्रंट जो प्लाकेट है वो बिलकुल फ्लोर के perpendicular यानि 90 डिगरी के angle पे straight होती फॉल करती है और जो bottom hem lines होती है वो फ्लोर के पारलल होती है तो इस तरह से हम यह देख सकते हैं कि यह किस तरह से इसके तीनों views हमें दिखाई देते हैं तो आप यह देख सकते हैं कि front view और coat में का main एक part और होता है जिसे हम कहते हैं lining और coat के अंदर जो अंदर वाले जो supportive fabric होते हैं यह हमने सारे की सारे fashion fabric के ऊपर की सारी चीज़ों को हमने दिखाया है और इसमें बहुत सारे हम supportive fabrics भी use किये जाते हैं जैसे कि stiffening के लिए या stability provide करने के लिए हम interfacing का use करते हैं यहां पर pockets में भी use करते हैं इस वाली आपर वाली pocket में तो यह तो कहराती है interfacing फिर हम use करते हैं इसमें underlining जो इसको support करती है और एक shape प्रदान करती है interlinings जो इसको warmth provide करती है जो कि हमारे यहां पर chest pieces पर use किया जाता है और फिर finally होता है lining जो इन सारी seams को इन बाकी की सब चीजों को enclose करके और अंदर वाले part को भी beautify करती है एक और बता दूं कि इसके जो अंदर वाला हिस्सा होता है उसमें भी pocket लगी होई होती है और जो कि हमारे left पार्ट में होती है मतब left और right कई भार हमारे दोनों हिस्सों में यहां पर इसी chest line पर हमारी pockets होती है जोने हम cut pockets भी कहते हैं अब आपने यह देखा कि यह जैंस coat की और jacket की एक हमने बहुत ही easy anatomy को यहां पर समझाने की कोशिश किया है thank you